आज हम देखेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के उदाहरण। अध्यापक ने अर्णव को सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के लिए कहा। अर्णव ने उत्तर दिया दो, पंद्रह बटे आठ और उन्नीस बटे आठ। क्या उसका दिया हुआ उत्तर सही है? अर्णव ने दिया हुआ उत्तर सही है या नहीं, यह ज्ञात करने के लिए हमें देखना होगा कि ये सभी संख्याएँ सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच में आती है या नहीं। क्या आप बता सकते हैं यह हम कैसे ज्ञात करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यदि ए बी सी परिमेय संख्याएँ जहाँ ए सी से कम है, तब बी इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या केवल उस स्थिति में कहलाएगी जब बी ए से बड़ी लेकिन सी से छोटी हो। यहाँ सात बटे चार नौ बटे चार से छोटी संख्या है। इस तरह से हमें यहाँ देखना होगा कि दो, पंद्रह बटे आठ और उन्नीस बटे आठ इनमें से प्रत्येक संख्या सात बटे चार से बड़ी लेकिन नौ बटे चार से छोटी है या नहीं। हम दो को आठ बटे चार लिख सकते हैं। इस तरह से हमें ज्ञात होता है कि सात बटे चार आठ बटे चार से छोटी और आठ बटे चार नौ बटे चार से छोटी, यानी कि दो सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की परिमेय संख्या है। क्या पंद्रह बटे आठ भी इन दोनों परिमेय संख्याओं की बीच की परिमेय संख्या है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यदि हम सात बटे चार को चौदह बटे आठ और नौ बटे चार को अठारह बटे आठ लिखें तो हमें ज्ञात होता है कि चौदह बटे आठ पंद्रह बटे आठ से छोटी और पंद्रह बटे आठ अठारह बटे आठ से छोटी है, इसलिए पंद्रह बटे आठ भी सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की परिमेय संख्या है। यदि हम उन्नीस बटे आठ की बात करें तो यह चौदह बटे आठ और अठारह बटे आठ दोनों से बड़ी है, इसलिए यह परिमेय संख्या सात बटे चार और नौ बटे चार इन दोनों के बीच की परिमेय संख्या नहीं है, इसलिए यहाँ अर्णव का उत्तर गलत है। सात बटे चार और नौ बटे चार के बीच की कुछ परिमेय संख्याएँ हैं सत्रह बटे आठ, बाईस बटे बारह, तेईस बटे बारह।
अगला उदाहरण, ऋण चार बटे ग्यारह और दो बटे तीन के बीच की दस परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। चलिए इसे प्रत्येक विधि का पुनः अवलोकन करते हुए हल करें। हम ऋण चार बटे ग्यारह और दो बटे तीन का हर समान करेंगे। इसके लिए हम ऋण चार बटे ग्यारह के अंश और हर दोनों को तीन से गुणा करेंगे, जिससे इसकी तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण बारह बटे तैंतीस। इसी तरह दो बटे तीन की तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी बाईस बटे तैंतीस। अब हम कह सकते हैं कि ऋण चार बटे ग्यारह यानी ऋण बारह बटे तैंतीस और दो बटे तीन यानी बाईस बटे तैंतीस के बीच परिमेय संख्याएँ हैं ऋण ग्यारह बटे तैंतीस, ऋण दस बटे तैंतीस, ऋण नौ बटे तैंतीस, ऋण आठ बटे तैंतीस इत्यादि, उन्नीस बटे तैंतीस, बीस बटे तैंतीस, इक्कीस बटे तैंतीस। इनमें से कोई भी दस परिमेय संख्याएँ लेकर दिए सवाल का जवाब दिया जा सकता है। अगला उदाहरण, माध्य यानी मीन ज्ञात करते हुए परिमेय संख्याओं पाँच बटे बारह और सात बटे अठारह के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ ज्ञात कीजिए। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं a और b का माध्य a धन b बटे दो होता है। इस तरह से पाँच बटे बारह और सात बटे अठारह का माध्य है पाँच बटे बारह धन सात बटे अठारह विभाजित दो बराबर उनतीस बटे बहत्तर। इसी तरह वीडियो रोककर आप पाँच बटे बारह और उनतीस बटे बहत्तर का माध्य ज्ञात कीजिए। आपको परिणाम उनसठ बटे एक सौ चवालीस प्राप्त होगा। इसी तरह हम उनतीस बटे बहत्तर और सात बटे अठारह का माध्य ज्ञात कर सकते हैं। इनका माध्य होगा उन्नीस बटे अड़तालीस। इस तरह पाँच बटे बारह और सात बटे अठारह के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ हैं उनसठ बटे एक सौ चवालीस, उनतीस बटे बहत्तर, उन्नीस बटे अड़तालीस। अब आप चौदह बटे पाँच और नौ बटे ग्यारह के बीच की तीन परिमेय संख्याएँ स्वयं ज्ञात कीजिए। तो आज हमने देखे दो परिमेय संख्याओं के बीच की परिमेय संख्याएँ ज्ञात करने के उदाहरण।